Hello everyone, welcome to Vidya Trans. दोस्तों आज हम लोग ये जो हमारे पास मित्सुबिशी पीएलसी है इसकी वायरिंग को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देखिएगा हमने इसको 220 वोल्ट दे दिया है। यहाँ पे आप देखेंगे गौर से तो यहाँ पे लिखा हुआ है कॉर्नर पे एक सौ, एक सौ बीस से लेके 240 तक ये वोल्टेज ले सकता है। तो ये जो है आपके घर की ही सप्लाई है। तो इस तरह की पीएलसी जब आपको देखने को मिलेगी तो आपको डायरेक्ट वहाँ पर 220 वोल्ट कनेक्ट कर देना है। कुछ पीएलसी आपकी इस तरह की भी होती हैं, जैसे कि ये साइड में हमारे पास क्या है, एलन बैटली पीएलसी है। और इसमें अगर आप देखोगे तो इसमें जो सप्लाई मिली हुई है वो आपकी, इसमें क्या लिखा हुआ है, 24 वोल्ट इनपुट। तो इसको हमने जो सप्लाई दी है वो एस एम पी एस से दी हुई है। लेकिन अगर आपके पास इस तरह की पीएलसी है जिसमें अलाउड है डायरेक्ट, डायरेक्ट आपका 220 वोल्ट, तो आपने डायरेक्ट सप्लाई इसको यहाँ पे दे दी है, ठीक है। दूसरी चीज़ आप अगर नीचे देखेंगे तो यहाँ से ये पीएलसी खुद में 24 वोल्ट निकाल रही है, 24 वोल्ट और 0, तो ये आपका पॉजिटिव हो गया, ये आपका 0 वोल्ट हो गया। तो ये दो पॉइंट जो हैं इनके बीच में 24 वोल्ट आपका, अ, पोटेंशियल है, पोटेंशियल डिफरेंस है, ठीक है। अब ये आपके देखिए कॉमन है और हमने क्या किया, इन सभी कॉमन को 0 वोल्ट पे बना दिया, ठीक है। सारे कॉमन जो हैं उनको 0 वोल्ट बना दिया। कैसे किया, 0 वोल्ट से एक वायर लिया और इनको भी लूप कर दिया, ठीक है। यहाँ पे ये कनेक्शन हो गए। उसके बाद हमने क्या किया कि इससे अब हमने क्या किया, ये जो 0 वोल्ट है इसको लेके इसको हमने यहाँ से वायर लिया और यहाँ पे आप देख पा रहे होगे एक चीज़, ये देखिए ये क्या आ रहा है, S slash S, sinking and sourcing. तो आप अकॉर्डिंग टू you इसको सिंकिंग और सोर्सिंग बना सकते हो। तो अगर आप इस पर ज़ीरो वोल्ट कनेक्ट कर देते हो तो ये सिंकिंग बन गया, और अगर आप इस पर 24 वोल्ट प्लस वाला कनेक्ट कर देते तो ये सोर्सिंग बन जाता, ठीक है। तो आपने अभी एक्स वन एक्स टू जितने भी ये इनपुट्स हैं इनको बेसिकली आपने एक सिरा जो है वो ज़ीरो वोल्ट कर दिया इनका। तो अब जब आप वायरिंग करोगे, जैसे कि ये आप, आपका स्विच है, तो इसको आप जो है एक सिरा पॉजिटिव से और यहाँ पे जो है वो आप कनेक्ट करोगे आपका मतलब एक एक्स ज़ीरो से कनेक्ट करोगे और एक आप पॉजिटिव से कनेक्ट करोगे, क्योंकि एक्स ज़ीरो का एक सिरा जो है वो नेगेटिव से ऑलरेडी कनेक्टेड है। तो मान लीजिए ये है आपका स्विच, ठीक है, ये आपका स्विच है और इसको थोड़ा सा सीधा कर लेते हैं। तो इसमें आप देख पा रहे होगे इस तरह से तीन चीज़ें दी गई हैं और इनके बीच में जो सर्किट है, देखिए ये जो है इनके बीच में जो सर्किट है वो कुछ इस तरह से है कि आपका पहले इस तरह से ये बना हुआ है और इनके बीच में ये दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपका दोस्तों है कॉमन, ठीक है।
ये आपका पुश, आप इस बटन को दबा रहे हो तब जाके आपके थ्री से कनेक्ट हो जाता है। मान लो मैं अपने हिसाब से नंबर दे देता हूँ थ्री टू और वन, ठीक है। तो जब आपको इसको, ये क्या है, एनओ बनाना है आपको, नॉर्मली ओपन स्विच दबाना है, बनाना है कि जब आप इसको प्रेस करो तो ये टू जो है थ्री से जाके लग जाए और आपकी सप्लाई कंप्लीट हो जाए। अब किसी ने क्या किया, ये कॉमन पे, कॉमन को आपको पॉजिटिव से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, थ्री को आपको एक्स जीरो से कनेक्ट कर दिया, एक्स जीरो ऑलरेडी कनेक्टेड है जीरो वोल्ट से, नेगेटिव से, ठीक है। तो जैसे ही कोई बटन टू दबाएगा, टू दबाएगा, जैसे ही बटन टू दबाएगा, ये क्या होगा, ये जो है वो यहाँ से आके लग जाएगा, तो ये सर्किट पूरा हो जाएगा। और देखिए पॉजिटिव ये हुआ और आपका एक्स जीरो ये हुआ, इसका एक सिरा आपका नेगेटिव हुआ, तो आपका क्या होगा, ये सर्किट आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो मॉड्यूल है, जो एक्स जीरो है, जो इनपुट है, वो क्या कर रहा है, सप्लाई को सिंक कर रहा है, एक तरह से अपने अंदर ले रहा है। तो इसको इसीलिए कहते हैं सिंकिंग वायरिंग, ठीक है। अगर ये मैंने इसको प्लस से कनेक्ट किया होता मान लीजिए, तो इसको क्या बोलते हैं पवन जी, sourcing बोलते हैं ना, ठीक है।
Sourcing sourcing
तो इसको प्लस कर दिया होता और इसको मैंने माइनस कर दिया होता, ठीक है, माइनस किया होता, मतलब एक जो ये जो मैं स्विच के इससे कनेक्ट करूँगा, जो कि यहाँ से मैं लूँगा, उसको अगर मैंने नेगेटिव किया होता तो क्या होता, एक्स जीरो से सप्लाई इस तरह से आती, क्लॉकवाइज है एंटी क्लॉकवाइज है, anti clockwise, मतलब इस तरफ आती।
anti clockwise
तो इसको एक तरह से ये जो इनपुट मॉड्यूल है एक तरह से किस तरह से काम करता है, sourcing.
sourcing
अब एक चीज़ और इसमें समझने वाली है, ये आप देखिएगा इसको, इसको आप जब देख रहे हैं तो क्या इसमें इन सारे इनपुट का अलग-अलग कॉमन बन सकता है?
जी।
नहीं, क्योंकि एक ही <laughs> क्योंकि एक ही इसमें है ना सिंकिंग एंड sourcing, एक ही कॉमन सबके लिए है, ठीक है।
Common sourcing
और इस वाली पीएलसी में देखो आप, इस वाली पीएलसी में, ठीक है, ये क्या है, एलन बैटली की पीएलसी है। इसको आप ऊपर ले जाओ और इसमें आप देखो फोकस करोगे तो देखिए इन इनपुट का I zero, I one, I two, I three का ये जो कॉमन है वो एक है, मतलब इसको आप चाहो तो आप सिंकिंग बना सकते हो, इसको आप चाहो तो सोर्सिंग बना सकते हो। और इन इनपुट का जो है ये सोर्स, इनका कॉमन अलग है, तो आप इसको सिंकिंग और इसको सोर्सिंग बना सकते हो एंड वाइस वर्सा, है ना।
जी।
डिफरेंट आप कॉमन कनेक्ट करके इनको सिंकिंग एंड सोर्सिंग बना सकते हो।
सोर्सिंग
ये क्या है, एनालॉग के लिए, ठीक है।
एनालॉग
जब हम, हम बी एफ डी अभी मंगाएंगे तो इसको आपको दिखाएंगे, है ना। I hope ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है, ठीक है।
जी।
बने अब देखो ये एल ई डीज़ हैं यहाँ पे, देख रहे हो आप, ये एल ई डीज़ हैं। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो बटन है ये आपके इससे कनेक्ट कर देता हूँ और आपको बटन प्रेस जब करूँगा तो ये आपका इसमें शो करेगा। ये लिखा हुआ है ना इनपुट, एक बार थोड़ा सा जूम करके दिखा सकते हैं। तो ये दिखा हुआ है आपका इनपुट। तो जब भी आपकी एलईडी ऑन होगी तो ये ऑन हो जाएंगे। जो रिले की बात मैं कर रहा था वो ये है कि जब इसको आप ऑफ कर दोगे तो ये देखो रन मोड बंद हो जाएगा, और इसको ऑन कर दोगे तो रन मोड आपका ऑन हो जाएगा। ठीक है, तो ये एलईडी आपकी ऑन हो जाती है। तो अभी हम लोग बटन इसमें ऐड करते हैं। Thank you very much. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, एक जो बटन है हमने वो कनेक्ट कर लिया है। अब देख लीजिए कैसे कनेक्ट किया है। ये जो है ये कॉमन है और कॉमन हमने पॉजिटिव दिया है क्योंकि हमारी जो वायरिंग है वो सिंकिंग टाइप है। और ये मैंने जो कनेक्ट किया है, ये थोड़ा सा दिखा दीजिए इधर, ये मैंने एक्स जीरो पे कनेक्ट कर दिया है। ठीक है, एक्स जीरो पे, ये एक्स जीरो है। ठीक है, अब देखिए आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इस बटन को जब आप प्रेस करेंगे यहाँ पर आप देख पाएंगे ये इनपुट ऑन है या नहीं है, है ना। तो ये इनपुट आपका ऑन हो गया। ओके, तो ये इनपुट आपका ऑन हो गया। इसके अकॉर्डिंग जो प्रोग्राम आप इस पर लोड करेंगे उसके हिसाब से आपके यहाँ पर जो है आउटपुट आप देख सकते हो, और जो आप कनेक्ट करोगे उस हिसाब से भी देख सकते हो। अभी ये प्रोग्राम क्यों नहीं चल रहा, अभी मैंने इसमें प्रोग्राम लोड किया हुआ है, लेकिन क्या है ना, नॉर्मली क्लोज वाला जो है वो लगा नहीं है अभी, इसलिए नहीं चल रहा। लेकिन ठीक है, ये बटन का आप ऑपरेशन देख पा रहे हो, यहाँ से आप इधर इनपुट देख सकते हो। और अगर ये जो चीज़ है ब्लैक, वो मैंने ऊपर अगर कनेक्ट कर दी तो क्या हो जाएगा, ये normally close, same switch normally close बन जाएगा। मतलब ये लगातार ऑन रहेगा, लेकिन जब आप बटन प्रेस करोगे तो आपका क्या होगा, ऑफ हो जाएगा।
ऑफ हो जाएगा ऑफ हो जाएगा।
ठीक है, तो ये आपको सर्किट से इसके आइडिया हो जाएगा। I hope you like this video. और अगर आपको ऑफलाइन सेंटर ज्वाइन करना है हमारा, जो कि ओखला फेज़ टू में है, तो आप मुझे नंबर मैं अपना दे दे रहा हूँ, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूँगा आपको व्हाट्सअप की, तो व्हाट्सअप पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं कि इंडिया का नंबर है और हमारी सेंटर जो है ओखला फेज़ टू दिल्ली में है। तो आपको अगर ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी प्रकार की ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, चाहे वो मित्सुबिशी पीएलसी पे हो और चाहे एलन बैटली और सीमेंस पे हो, हम सभी प्रकार की ट्रेनिंग आपको प्रोवाइड करते हैं। Thank you very much.